चालो स्टेच इस्टिंग डीजुनेट वित ट्यूनिंग फोर्क है by हंडे ट्यूनिग ओड़र्टस चालो एक 주는 पास ट्यूनिग फोर्क हैैपिक जिर्टी शुनें जो law रिजुनेट किया गया एक इस्टिंग के साथ कलिए मतलब इसको भी ऑश्यून एड़ इसको भी उसिलेट कराए गया तो हमें कुछ फिर हुगा क्या इसकी जो फ्रिक्वेंसी थी 500 एक ट्यूनिंग फॉर ट्यूनिंग फॉर फाइफ फाइफ त्यूनिग फॉर फ्रिक्वेंसी 256 अब समझने के कोशिश करना कि एक इस्टिंग है रिजूनिट फ्रिक्वेंसी 12 हर्ट्स वेने लेंद फाइफ इस्टिंग अगर लेंद फॉइंट फाइफ सेंटिमीटर है और यह 512 के साथ ट्यूनिंग फॉर करा दोनों को साउंड वाइबरिट किया गया तो रिजूनिट मत मतलब होता है maximum amplitude maximum intensity मिल नहीं है अब कहता है इस पर्टिकुलर सिच्वेशन पर अगर मैं फ्रिक्वेंसी इसकी 256 256 मतलब अगर यह अफ ता तो मैं इसका आधा कर दिया तो अब रिजूनेंट मतलब होने के maximum amplitude या maximum intensity maximum intensity maximum मिलने के लिए हमें कितनी लेंध की जरूरत है तो अगर आप यह वाली इस्टिक पढ़के आया होगे तो फर्स्ट लूब आप वाइबरेशन या मतलब फर्स्ट लूब या फर्स्ट हार्मोनिंग में तो अगर यहां पर देखोगे बागी सारी चीजां कॉंस्टेंट है तो फ्रिक्वेंसी इसकी प्रपोर्पोर्शनल टूब अपान यहां से देखो अगर रिजूनेंट फ्रिक्वेंसी अब आधा कर देते हो तो जो लेंथ है उसको डबल करना पहले 0.5 था तो अब जो यल्ड ऐसा आएगा वो 2L आजाएगा मतलब 2 और मल्टिप्लाइट बाइ 0.5 मतलब आजाएगा 1 मतलब C आप्शन सही है आसान कोश्चन था है कर दो आसान कोश्चन था जाया दुझवड़ा था है कर दो अबल आएखिज वो यल्ड ऑन आएगा तो आसान कोश्चन था और मल्ड आएगा विमूस्चन वेह था भुशन था तो अविवागा मतलब दो आएगां मतलबशन थाएगा